नमस्कार दोस्तों दोस्तों अगर आपको आरसीबी और CSK के बीच खेला गया आईपीएल 2024 का पहला और सबसे रोमांचक महामुकाबला पसंद आया हो तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें। इस वीडियो का लाइक टारगेट है 50 लाइक्स का, तो आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर करें। दोस्तों आरसीबी और CSK के बीच खेला गया आईपीएल 2024 का पहला और सबसे महत्वपूर्ण मुकाबले में फिर एक बार क्रिकेट इतिहास की दो दिग्गज टीमें एक दूसरे से भिड़ी। इस बार ऋतुराज गायकवाड़ की CSK टीम के सामने फैफ डुप्लेसिस की आरसीबी की टीम खड़ी थी। इस रोंगटे खड़े कर देने वाले महामुकाबले में आरसीबी के कप्तान फैफ डुप्लेसिस ने टॉस जीता और पहले बल्लेबाजी करने का फैसला किया और CSK टीम को पहले गेंदबाजी करने के लिए आमंत्रित किया। उसके बाद रनों की बारिश करने के इरादे से आरसीबी टीम के दो दिग्गज ओपनर बल्लेबाज मैदान में उतरे। कप्तान फैफ डुप्लेसिस और विराट कोहली के कंधों पर इस महामुकाबले में अपनी टीम के लिए एक शानदार ओपनिंग शुरुआत दिलाने की पूरी जिम्मेवारी थी और कप्तान फैफ डुप्लेसिस आते ही आक्रामक लय में बल्लेबाजी करना शुरू कर देते हैं। जी हां दोस्तों, डुप्लेसी के सामने चेन्नई सुपर किंग की कोई भी गेंदबाज टिकने का नाम ही नहीं ले रहा था, क्योंकि कप्तान फैफ डुप्लेसिस आते ही चौके की बारिश करना शुरू कर देते हैं। लेकिन दोस्तों चेन्नई सुपर किंग की तरफ से पांचवा ओवर डालने के लिए आते हैं मुस्तफिजुर रहमान और मुस्तफिजुर रहमान आते ही अपने ओवर के तीसरे गेंद पर कप्तान फैफ डुप्लेसिस को राचिन रविंद्र के हाथों कैच आउट करवा देते हैं। कप्तान फैफ डुप्लेसिस तेईस गेंदों पर 35 रनों की महत्वपूर्ण पारी खेलकर पवेलियन लौट जाते हैं। इनके बाद बल्लेबाजी करने के लिए आते हैं रजत पाटीदार। लेकिन दोस्तों रजत पाटीदार आते ही इसी ओवर के छठे गेंद पर महेंद्र सिंह धोनी के हाथों कैच आउट हो जाते हैं। रजत पाटीदार बिना खाता खोले पवेलियन लौट जाते हैं। इनके बाद बल्लेबाजी करने के लिए आते हैं विस्फोटक बल्लेबाज ग्लेन मैक्सवेल। लेकिन दोस्तों ग्लेन मैक्सवेल भी कुछ खास बल्लेबाजी नहीं कर पाते हैं, क्योंकि चेन्नई सुपर किंग की तरफ से छठा ओवर डालने के लिए आते हैं दीपक चाहर और दीपक चाहर आते ही अपने ओवर के तीसरे गेंद पर ग्लेन मैक्सवेल को महेंद्र सिंह धोनी के हाथों कैच आउट करवा देते हैं। ग्लेन मैक्सवेल भी बिना खाता खोले पवेलियन लौट जाते हैं। इनके बाद बल्लेबाजी करने के लिए आते हैं बैटिंग ऑलराउंडर कैमरन ग्रीन और कैमरन ग्रीन आते ही सेट हो चुके विराट कोहली के साथ साझेदारी बनाना शुरू कर देते हैं। जी हाँ दोस्तों, विराट कोहली और कैमरन ग्रीन काफी शानदार लय में बल्लेबाजी कर रहे थे। लेकिन दोस्तों चेन्नई सुपर किंग के तरफ से बारहवां ओवर डालने के लिए आते हैं दोबारा से मुस्तफिजुर रहमान और मुस्तफिजुर रहमान आते ही अपने ओवर के दूसरे गेंद पर विराट कोहली को राचिन रविंद्र के हाथों कैच आउट करवा देते हैं। तो कुछ इस तरह से विराट कोहली 20 गेंदों में 21 रन बनाकर पवेलियन लौट जाते हैं। इनके बाद बल्लेबाजी करने के लिए आते हैं अनुज रावत। लेकिन दोस्तों इसके बाद इसी ओवर के चौथे गेंद पर कैमरन ग्रीन भी बोल्ड आउट हो जाते हैं। तो कैमरन ग्रीन 22 गेंदों में 18 रन बनाकर पवेलियन लौट जाते हैं। इनके बाद बल्लेबाजी करने के लिए आते हैं दिनेश कार्तिक और दिनेश कार्तिक आते ही अनुज रावत के साथ मिलकर पारी को संभाला और दोनों ही काफी शानदार लय में साझेदारी बनाना शुरू कर देते हैं। जी हाँ दोस्तों, देखते ही देखते दोनों ही बल्लेबाजों ने शानदार लय में बल्लेबाजी करते हुए अर्धशतकीय साझेदारी भी पूरा कर लेते हैं। इसके बाद अठारह ओवर डालने के लिए आते हैं तुषार देश पांडे और इनके ओवर में तीन छक्के और एक चौके के मदद से दोनों ही बल्लेबाजों ने पच्चीस रन बटोर लेते हैं। अंत में आकर दिनेश कार्तिक और अनुज रावत की ताबड़तोड़ बल्लेबाजी की वजह से आरसीबी टीम 20 ओवर में एक सौ तिहत्तर रन बटोर लेती है। लेकिन दोस्तों बीसवां ओवर की आखिरी गेंद पर महेंद्र सिंह धोनी अनुज रावत को रन आउट कर देते हैं। तो कुछ इस तरह से आरसीबी छह विकेट गंवाने के बावजूद भी 20 ओवर में एक सौ तिहत्तर रन बटोर लेती है। अब यहाँ से चेन्नई सुपर किंग को आईपीएल का पहला महामुकाबला जीतने के लिए 20 ओवर में बनाना था एक सौ चौहत्तर रन। इसके बाद रनों को चेज करने के इरादे से चेन्नई सुपर किंग की तरफ से दो दिग्गज ओपनर बल्लेबाज मैदान में उतरे। जी हाँ दोस्तों, कप्तान ऋतुराज गायकवाड़ और राचिन रविंद्र के कंधों पर इस महामुकाबले में एक विस्फोटक ओपनिंग शुरुआत दिलाने की पूरी जिम्मेवारी थी और दोनों आते ही काफी शानदार लय में बल्लेबाजी करना शुरू कर देते हैं। खास करके देखा जाए तो राचिन रविंद्र एक अलग ही अंदाज में बल्लेबाजी कर रहे थे। जी हाँ दोस्तों, राचिन रविंद्र आते ही चौके छक्कों की बारिश करना शुरू कर दिए थे। लेकिन दोस्तों आरसीबी की तरफ से चौथा ओवर डालने के लिए आते हैं यश दयाल और यश दयाल आते ही अपने ओवर के छठी गेंद पर ऋतुराज गायकवाड़ को कैमरन ग्रीन के हाथों कैच आउट करवा देते हैं। कप्तान ऋतुराज गायकवाड़ पंद्रह गेंदों पर पंद्रह रन बनाकर पवेलियन लौट जाते हैं। इनके बाद बल्लेबाजी करने के लिए आते हैं अजिंक्य रहाणे। अब यहाँ से अजिंक्य रहाणे आते ही सेट हो चुके राचिन रविंद्र के साथ शानदार लय में साझेदारी बनाना शुरू कर देते हैं। चेन्नई सुपर किंग की टीम पावर प्ले में एक विकेट गंवाने के बावजूद भी बासठ रन बटोर लेती है। लेकिन दोस्तों पावर प्ले खत्म होने के बाद आरसीबी टीम की तरफ से सतवां ओवर डालने के लिए आते हैं कर्ण शर्मा और कर्ण शर्मा आते ही अपने ओवर के छठी गेंद पर राचिन रविंद्र को रजत पाटीदार के हाथों कैच आउट करवा देते हैं। जी हाँ दोस्तों, राचिन रविंद्र पंद्रह गेंदों पर सैंतीस रनों की महत्वपूर्ण पारी खेलकर पवेलियन लौट जाते हैं। राचिन रविंद्र आउट होने के बाद बल्लेबाजी करने के लिए आते हैं डेरिल मिचेल और डेरिल मिचेल आते ही आक्रामक रवैये से बल्लेबाजी करना शुरू कर देते हैं। जी हाँ दोस्तों, आते ही बैक टू बैक दो गगनचुंबी छक्का लगा देते हैं। लेकिन दोस्तों इसके बाद आरसीबी की तरफ से ग्यारहवां ओवर डालने के लिए आते हैं कैमरन ग्रीन और कैमरन ग्रीन आते ही अपने ओवर के तीसरे बॉल पर अजिंक्य रहाणे को मैक्सवेल के हाथों कैच आउट करवा देते हैं। जी हाँ दोस्तों, अजिंक्य रहाणे उन्नीस गेंदों में सत्ताईस रन बनाकर पवेलियन लौट जाते हैं। इनके बाद बल्लेबाजी करने के लिए आते हैं शिवम दुबे और शिवम दुबे आते ही साझेदारी बनाना शुरू कर देते हैं। लेकिन दोस्तों आरसीबी की तरफ से तेरहवां ओवर डालने के लिए आते हैं दोबारा से कैमरन ग्रीन और कैमरन ग्रीन आते ही तेरहवें ओवर के तीसरे बॉल पर डेरिल मिचेल को रजत पाटीदार के हाथों कैच आउट करवा देते हैं। तो कुछ इस तरह से डेरिल मिचेल 18 गेंदों पर 22 रनों की महत्वपूर्ण पारी खेलकर पवेलियन लौट जाते हैं। डेरिल मिचेल आउट होने के बाद बल्लेबाजी करने के लिए आते हैं रविंद्र जडेजा। अब यहाँ से जडेजा और शिवम दुबे ने मिलकर पारी को संभाला और दोनों ही काफी शानदार लय में बल्लेबाजी करना शुरू कर दिए थे। जी हाँ दोस्तों, एक छोर से शिवम दुबे तो वहीं दूसरे छोर पर रविंद्र जडेजा काफी शानदार लय में करारा चौका लगा रहे थे। देखते ही देखते दोनों ही बल्लेबाजों ने अर्धशतकीय साझेदारी भी पूरा कर लेते हैं। जी हाँ दोस्तों, शिवम दुबे और रविंद्र जडेजा की शानदार बल्लेबाजी की वजह से Chennai Super Kings 18 ओवर 4 बॉल पर पहला आईपीएल का महामुकाबला जीत जाती है। जी हाँ दोस्तों, बात करें बल्लेबाजी की तो राचिन रविंद्र काफी शानदार लय में बल्लेबाजी करते हुए सैंतीस रनों की महत्वपूर्ण पारी खेले हैं। और वहीं पर बात करें गेंदबाजी की तो चेन्नई सुपर किंग की तरफ से मुस्तफिजुर रहमान ने चार विकेट चटकाई थी, लेकिन दोस्तों लास्ट में आकर रविंद्र जडेजा और शिवम दुबे ने ताबड़तोड़ अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए गेम को फिनिश करी और चेन्नई सुपर किंग को पहला महामुकाबला जिताई। तो दोस्तों रविंद्र जडेजा और शिवम दुबे की बल्लेबाजी आपको कैसा लगा एक बार कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा।